Good morning students. इस video में आज हम sphere यानी गोले का लेक्चर नंबर एट करेंगे। इसके पहले के सेवन video में हमने sphere से संबंधित थ्योरम्स, उसके आर्टिकल्स और उससे संबंधित सवाल किए थे। आज हम sphere में पोल एंड polar plane किसे कहते हैं, उसकी क्या इक्वेशंस होती है और उससे संबंधित सवालों को हल करेंगे। अगर इसके पिछले सेवन वीडियोस को आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे जो चैनल है mathematics by Dr.Rajni Agrawal, उसमें जा कर के आप इसके वीडियोस देख सकते हैं। साथ में मैंने इंटीग्रल कैलकुलस की पूरी बुक और साथ में टू डायमेंशनल ज्योमेट्री यानी कि पोलर इक्वेशन ऑफ कोनिक की पूरी बुक भी करा दी है, उसके भी वीडियोस आप मेरे लिंक पर जा कर के देख सकते हैं। नाउ हम स्टार्ट करते हैं। Pole and polar plane. If any secant through a given point A, यदि हमारे पास में कोई एक बिंदु ए से एक हम रेखा खींचते हैं, ये बिंदु हमारा ए है, इस बिंदु से यदि हम कोई रेखा खींचते हैं जो कि sphere को दो पॉइंट पे कट करती है, meet the sphere in point P and Q, जो कि ये जो sphere है हमारा, sphere पे हमको ये दो पॉइंट पर कट करती है पी और क्यू पर, और आर इसमें एक ऐसा बिंदु है, ये आर हमारे पास में एक ऐसा बिंदु है जिसमें कि अगर हम रिलेशन निकालें ए आर इक्वल टू में ए पी और ए क्यू में, तो वो हरात्मक माध्यम में आना चाहिए, यानी कि A R equal to twice of A P into A Q upon A P plus A Q. तब हम कहेंगे कि जो बिंदु आर है इसका जो बिंदु पथ है वो हमारा एक समतल होगा जो कि बिंदु ए से का गोले से ध्रुवीय समतल कहलाता है। और ये जो बिंदु ए है इसको अगर हम अल्फा बीटा गामा से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं पॉइंट को, ये बिंदु हमारा पोल कहलाता है। Then the locus of point R is called the polar plane of a point A with respect to the sphere and the point A is called the pole of the polar plane. अब हम next equation of the polar plane निकालेंगे। तो इक्वेशन ऑफ polar plane हम क्या कहेंगे कि यदि कोई ए बिंदु जिसके कोऑर्डिनेट अल्फा बीटा गामा है किसी sphere से पास होता है और उस sphere की जो जो लाइन है वो लाइन हमारे पास में ये है x minus alpha upon L equal to y minus beta upon M equal to z minus gamma upon N, तो इससे बनने वाले polar plane का जो समीकरण होता है वो समीकरण होता है alpha x plus beta y plus gamma z plus u X plus alpha plus V, Y plus beta plus W, Z plus gamma plus D. तो जब भी हमें कोई sphere की और लाइन की इक्वेशन दी हुई है और बिंदु दिया हुआ है तो उससे हम polar plane की इक्वेशन निकाल सकते हैं। अब पोल कैसे निकालते हैं? यदि हमारे पास में कोई प्लेन दिया हुआ है L X plus M Y plus N Z equal to P और साथ में sphere की इक्वेशन ये दी हुई है, तो उसके लिए हमारा जो पोल होता है वो एक तो इसकी रेडियस हो गई, इसको हम गुणा करेंगे एल से और डिवाइड कर देंगे पी से, तो L A square by P, L M A square by P और N A square by P, ये तीनों हमारे पोल कहलाते हैं उस polar plane के, जो कि हमको ये दिया हुआ है। अब हम क्वेश्चन को हल करेंगे। प्रूव that, question हमारा है prove that the following sphere touches internally और externally, find the coordinate of their common points. ये questions मैंने एक्सरसाइज थर्ड सेकंड सी में से लिए हुए questions हैं, उनमें से उसमें से question number twelve and question number thirteen है ये। तो हमें क्या करना है कि सिद्ध करो कि निम्न गोले का एक दूसरे का स्पर्श करते हैं। हमें सिद्ध करना है कि ये गोला और ये गोला दोनों एक दूसरे को स्पर्श करते हैं। अब ये अंदर से करते हैं या बाहर से करते हैं, इंटरनली और एक्सटर्नली, ये हमें सिद्ध करके बताना है और इनका हमें कॉमन पॉइंट भी ज्ञात करना है। तो हम इसका हल निकालते हैं। The given equation of spheres are, हमें जो गोले के इक्वेशन दिए हुए हम उनको लिख लेते हैं। सबसे पहले x square plus y square plus z square equal to twenty five, equation number one दे देते हैं इसको हम, और x square plus y square plus z square minus eighteen x minus twenty four y minus forty z plus two twenty five equal to zero, इसे हम इक्वेशन नंबर सेकंड दे देते हैं। अब हम centre of equation one is C one से हम इसको रिप्रेजेंट करें तो ये हम देख रहे हैं कि ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो है। इसी तरह से centre of equation second is C two से हम इसको रिप्रेजेंट कर दें तो ये देखिए यहाँ पर सेंटर निकालने का तरीका मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। यहाँ से ये हमारे पास माइनस you होता है तो यहाँ पर कितना हो गया, ये टू you x होता है जनरल इक्वेशन, तो ये हो गया नाइन और ट्वेल्व एंड ट्वेंटी, तो ये इसके सेंटर हो, सेंटर हो गए।
That is, अब हम कोई भी दो गोले हैं, उन दो गोलों के दूरी क्या होगी, सी वन और सी टू का स्क्वायर, वो कैसे निकलेगा, एक में से दूसरे को घटा देंगे तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकल आएगी। This square plus twelve minus zero का whole square plus twenty minus zero का होल स्क्वायर, और सी वन सी टू का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया, six twenty five equal to, that implies C one C two equal to कितना हो गया, under root of six twenty five, और C one C two equal to हो गया ट्वेंटी फाइव। एंड रेडियस, और हम त्रिज्या भी निकालेंगे, एंड रेडियस दोनों की रेडियस हमारे पास में क्या होगी, आर वन इक्वल टू तो कितनी है पहली इक्वेशन से five, from equation one R one equal to this and from equation two R two equal to कितना हो जाता है, under root of U square plus V square plus W square minus D, और which is equal to U square कितना है हमारे पास में nine square eighty one plus twelve square one forty four plus twenty square is four hundred minus two twenty five which is equal to, ये दोनों मिला के दो सौ पच्चीस हो गए, तो ये बचा चार सौ, तो under root of four hundred is equal to twenty. That implies R one plus R two equal to कितना हो गया हमारे पास में बीस प्लस पाँच इक्वल टू ट्वेंटी फाइव, और सी वन सी टू भी हमारे पास में ट्वेंटी फाइव है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब जो दोनों गोले हुए हमारे पास में, ये दोनों गोले एक दूसरे से बाहरी रूप से टच करते हैं। क्यों करते हैं, देखिए ये हमारे पास में ये टच करने हैं कि ये हमारे इसके सेंटर है, ये इसके सेंटर हो गए, ये सी वन है, ये सी टू है, ये हमारी फाइव है, ये हमारी ट्वेंटी है। ये थोड़ा सर्कल sphere का डायग्राम छोटा बन गया है, इसको आप थोड़ा बड़ा बना लीजिए। इसके सेंटर हमारे हैं ज़ीरो ज़ीरो एंड ज़ीरो, और इसके सेंटर हैं नाइन ट्वेल्व एंड ट्वेंटी। तो इसका मतलब ये क्या हुआ, यहाँ से ये टच करता है बाहर से, तभी तो ये दोनों डिस्टेंस ट्वेंटी होगी। तो अतः चूंकि दोनों गोलों गोलों के केंद्र के बीच की दूरी हमारी त्रिज्याओं के योग के बराबर है, अतः दोनों गोले एक दूसरे को बाहरी रूप से स्पर्श करेंगे। अब बिंदु P के निर्देशांक भी हमें मालूम करने हैं, तो ये जो बिंदु P है इसके निर्देशांक फॉर्मूले से हम क्या मालूम करेंगे, सूत्र से इस P बिंदु के निर्देशांक कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट P, क्या हो जाएगा हमारे पास में, five into nine plus twenty into zero upon five plus twenty. कौन सा फॉर्मूला लगाया, M one M two plus M, M one M two. तो ये होगा हमारे पास में फॉर्मूला कौन सा हुआ, ये, ये हुआ हमारे पास में M one X two plus M two X one upon M one plus M two. तो यहाँ पर एम वन हमारे पास में five into X two nine plus M two twenty upon X two zero इधर का। तो इस तरह से हम ये सारी वैल्यूज़ निकाल, सारे कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे इसके। तो ये जो कोऑर्डिनेट्स हमारे पास में आएंगे, इसी तरह से हम दूसरे के लिए निकाल लेंगे। तो दूसरे के लिए हमारे पास में क्या आ जाएगा, ये तो हमारे पास में हुआ पहला coordinate five into nine plus twenty into zero upon five plus zero. इसी तरह से फाइव इंटू ट्वेल्व, यहाँ से ये फाइव इंटू यहाँ से ये twelve, five into twelve plus twenty into zero, twenty into zero upon five plus twenty and five into twenty plus twenty into zero upon five plus twenty, which is equal to point P equal to कितना आ गया हमारे पास में, nine by five and twelve by five and four. तो ये हमारा कोऑर्डिनेट्स आ गया बिंदु पी का, जहाँ पर कि दोनों के दोनों सर्किल टच करते हैं। अब हम दूसरा सवाल स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, एक्सिस जो दो sphere दिए हुए हैं हमको, ये हमें मालूम करना है कि ये इंटरनली टच करते हैं या, अ, एक्सटर्नली, और साथ में इनका पॉइंट ऑफ टचिंग भी निकालना है। तो हम इसको फिर से जैसे हमने ये पहला वाला किया वैसे ही करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास में the given equation of sphere are x square plus y square plus z square equal to sixty four and x square plus y square plus z square minus twelve x plus four y minus six z plus, यहाँ पर आएगा plus, sorry, plus forty eight equal to zero. तो ये हमारे पास में इक्वेशन नंबर वन हुआ और ये इक्वेशन नंबर टू हुआ। अब हम इनकी रेडियस निकाल लेते हैं और सेंटर निकाल लेंगे। So from equation one centre C one equal to कितना है, zero zero and zero, and radius R one equal to हमारे पास में हुआ under root of sixty four equal to eight. And from equation second centre, हमेशा सेंटर क्या होता है, minus U minus V minus W, general equation of sphere में से, तो इसमें से ये हो गया six minus two and three and radius equal to under root of U square plus V square plus W square minus D which is equal to six square plus minus two का square plus three square minus forty eight under the root which is equal to thirty six plus four plus nine minus forty eight और विच इज़ इक्वल टू, जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमारे पास में आ जाएगा one. That implies R two equal to हमारे पास में आया वन। अब हम दोनों गोलों के बीच में, दोनों गोलों के केंद्रों के बीच की दूरी उनकी त्रिज्याओं के अंतर के बराबर होती है, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, दोनों गोलों को स्पर्श कराएंगे और हमारे पास में अब हम दोनों गोलों के बीच की दूरी भी निकालनी है हमें, तो हम निकालेंगे सी वन सी टू का होल स्क्वायर। तो C one C two centre हमारे हैं, तो ये कितना हो जाएगा सिक्स माइनस जीरो, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, ये हमारे पास में है एक सेंटर और ये हमारे पास में है दूसरा सेंटर। तो इन दोनों सेंटर से के बीच की दूरी का फॉर्मूला आपको पता है, plus minus two minus zero का whole square plus three minus zero का whole square which is equal to thirty six plus four plus nine which is equal to forty nine और C one C two equal to seven. That implies C one C two equal to seven. अब हमने क्या देखा कि यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि R one plus R two equal to कितना है, eight plus one equal to nine and R one minus R two equal to हमारे पास में है seven, eight minus one equal to seven. तो इसका मतलब हमारे पास में ये जो रेडियस है ये हमारी सेवन आ रही है, इसका मतलब ये इंटरनली टच करेंगे। तो हम, हम, हम इसको डायग्राम बनाते हैं, तो हमारा डायग्राम क्या हो जाएगा, ये हमारा हुआ एक, इसी तरह से ये इसको टच करता हुआ ये हमारा हुआ, इसको मैं दोबारा से बनाती हूँ, अच्छा नहीं बना, ये हुआ और साथ में ये हुआ। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर ये सपोज़ हमारे पास में सेंटर है एक गोले का, बड़े वाले गोले का सी वन, और ये हमारे पास में सेंटर है छोटे वाले गोले का सी टू। तो हमारे पास में आर वन इक्वल टू तो कितना है एट, और are two equal to हमारे पास में है वन। तो यहाँ से जो हमारा इंटरनली गोला टच करता है तो ये हमारे पास में डिस्टेंस आ जाती है टोटल सेवन। तो इस तरह से इस, जो इनके स्पर्श बिंदु के निर्देशांक के लिए जो बाह्य विभाजन सूत्र है, हम उस सूत्र से इसके पॉइंट निकालेंगे। जो ये टच करता है इसका पॉइंट, ये पॉइंट पी जो है इसको जब हम निकालेंगे तो ये कैसे आ जाएगा, eight into six minus one into zero divided by eight minus one. इसी तरह से दूसरा हमारे पास में आएगा eight into minus two minus one into zero divided by eight minus one, क्योंकि ये ज़ीरो लास्ट वाला इसलिए आता है क्योंकि एक सेंटर हमारा ज़ीरो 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 है। Eight into three minus one into zero upon eight minus one which is equal to forty eight by seven minus sixteen by seven and twenty four by seven. तो इस तरह से हमारा ये जो दूसरा वाला गोल सवाल है इसमें ये हमारे जो sphere हैं ये इंटरनली टच करेंगे, और जब ये इंटरनली टच करते हैं तो इसका मतलब ये बाह्य विभाजन है। तो बाह्य विभाजन में हमारा जो फॉर्मूला होता है वो होता है M one X two minus M two X one upon M one minus M two. इसी तरह से M one Y two minus M two Y one upon M one minus M two and M one Z two minus M two Z one upon M one minus M two. इससे हमने ये पॉइंट्स निकाले हैं। तो इस, इस तरह से हमने दो सवाल निकाले। उन दोनों सवालों में एक में तो हमारा जो सर्किल है वो बाह्य रूप से टच करता है, तो जो इसका पॉइंट है वो इंटरनली निकलेगा एम वन और एम टू के, ये इंटरनली पॉइंट हो गया। इसी तरह से जो सर्किल अंदर से टच करता है उस सर्किल का ये जो पॉइंट हो जाता है, सर्किल तो इंटरनली टच करता है लेकिन जो पॉइंट है वो बाहर रूप से टच करता है, तो एक्सटर्नली टच करने वाले पॉइंट का यहाँ पर ये सेंटर हो गया इसका, ये इसका सेंटर हो गया। तो एक्सटर्नली टच करने वाले पॉइंट का ये वाला फॉर्मूला होता है और इंटरनली टच करने वाले का ये प्लस वाला फॉर्मूला होता है। ये आप इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं। तो इस तरह से हमने ये जो सवाल हमको दिया हुआ है कि किसी भी दो sphere को जो टच करते हैं वो इंटरनली करते हैं या एक्सटर्नली करते हैं, वो हमें निकालने हैं और उनका पॉइंट ऑफ टचिंग ये पॉइंट पी भी हमको निकालना है। Thank you.